हेलो बच्चों, मैं अमीना आज फिर आपके पास लेकर के आई हूँ एक नई कहानी। लेकिन ये कहानी थोड़ी अजीब है और इंटरेस्टिंग भी। तो चलिए इस कहानी को शुरू करने के पहले मैं आप लोगों से कुछ सवाल पूछती हूँ। Have you ever seen a puppet or doll of six inches? क्या आपने कभी कोई छः इंच का पपेट यानी कठपुतली या डॉल गुड़िया देखा है? ऑफ कोर्स आप सबके पास होंगी और आप उनसे खेलते भी हैं, right? How will you react when they become alive? तो आपको कैसा लगेगा अगर वो ज़िंदा हो जाए, आपके आसपास चलने फिरने लगे, आपसे बातें करने लगे, कैसा फील होगा आपको? तो चलिए, ये कहानी है ठीक उसी तरह के छोटे-छोटे लोगों की कहानी और हम अभी Gulliver के साथ उनके देश में चलते हैं। जी हाँ, Gulliver. ये कहानी है आपके इंग्लिश बुक की, page number 55, Gulliver and the Lilliputians. और ये कहानी को लिखा गया है जोनाथन स्विफ्ट के द्वारा। आप ये जो पिक्चर में देख रहे हैं ये है जोनाथन स्विफ्ट। ये बहुत ही फेमस इंग्लिश नॉवलिस्ट हैं और इन्होंने बहुत सारे नॉवेल्स लिखे हैं, यानी उपन्यास लिखे हैं। उनमें से एक है the Gulliver's travels, यानी Gulliver की यात्रा। The Gulliver's travels जो है ये Gulliver के छह यात्राओं का संग्रह है। तो उनमें से एक यात्रा हम लोग अभी इस पाठ में पढ़ेंगे। जल्दी से आप सभी अपना बुक निकालें, page number 55। Gulliver was a born sailor. Sailor यानी नाविक। Gulliver का जन्म एक नाविक परिवार में हुआ था। वो एक नाविक था। He was from England. वो कहाँ का रहने वाला था? वो इंग्लैंड का रहने वाला था। ठीक है। Once a very strong storm arose in the sea. एक बार की बात है, समुद्र में बहुत तेज तूफान उठा। स्टॉर्म यानी तूफान। He lost his control and the ship hit a rock and broke into pieces. तो उस तूफान के कारण Gulliver का जहाज कंट्रोल खो दिया, संयम खो दिया और एक बहुत बड़े से चट्टान में जाकर के टकरा गया और उस जहाज के टुकड़े टुकड़े हो गए। Somehow Gulliver swam to the shore. किसी तरह से Gulliver बचकर तैर कर वो समुद्र के किनारे तक पहुंच गया। He got tired and fell asleep. और वो बहुत देर तक तैरने के कारण वो थक चुका था, तो वो जैसे ही समुद्र के किनारे आया वो सो गया।
When he woke up, जब वो उठा, he was unable to move, वो हिल नहीं पा रहा था। He found himself tied by ropes and his hair was pinned to the ground. तो वो हिल नहीं पा रहा था क्योंकि उसे रस्सियों से बाँध दिया गया था। यहाँ तक कि उसके बालों को भी ग्राउंड से, ज़मीन से पिन कर दिया गया था ताकि वो अपना सर भी ना हिला पाए। देखिए किस तरह से यहाँ पर इन छोटे-छोटे छः इंच के लोगों ने, जो बिल्कुल कठपुतली या फिर गुड्डे गुड़ियों के साइज़ के हैं, उन्होंने इसे बाँध के रखा है और किस तरह से ये सीढ़ियों का सहारा ले रहे हैं इसके ऊपर चढ़ने के लिए, है ना। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग। आगे क्या होता है, It was strange that there were many little people around him. ये बहुत ही स्ट्रेंज था, यानी अजीब था कि उस समय Gulliver के आसपास बहुत ही छोटे-छोटे लोग घूम घूम फिर रहे थे। All were about six inches tall, और सभी की लंबाई छः इंच से ज़्यादा नहीं थी। They climbed on to his leg using a ladder and walked on to his body. यहाँ तक कि वे सभी छोटे लोग इतने छोटे थे कि Gulliver के बॉडी के ऊपर चढ़ने के लिए उन्होंने सीढ़ी का सहारा लिया था। They had carried bows and arrows in their hands, और वे लोग अपने अपने हाथ में धनुष और तीर पकड़े हुए थे। तीर धनुष, यानी तीर धनुष हम लोग कब पकड़ते हैं? जब हम लोगों को किसी से डर लगता है, है ना, यानी उनको Gulliver से डर लग रहा था। Gulliver gave a loud shout and broke away the strong ropes. तो फिर Gulliver ने जोर से चिल्लाते हुए वो सभी रस्सियों को तोड़ दिया। The little men shouted at once and shot their little arrows into him. तो फिर उसके बाद वो छोटे-छोटे लोग भी एक बार जोर से चिल्लाते हुए अपना छोटा-छोटा तीर को Gulliver के ऊपर छोड़ दिए। तो फिर Gulliver raised his hands and asked, तो Gulliver ने अपने हाथों को उठाया कि don't worry, मैं तुम्हें कुछ नहीं करूँगा, और उनसे पूछा, who are you, आप लोग कौन हैं? वन ऑफ देम रिप्लाइड, उन छोटे-छोटे लोगों में से एक ने जवाब दिया, we are Lilliputians and this is the land of Lilliput. हम लोग Lilliputians हैं और ये हमारी ज़मीन है, ये हमारा लिलीपुट का धरती है। We know that you are a demon and have been sent by our enemies to destroy our land. तो फिर उसने कहा, हम जानते हैं कि तुम एक डेमन हो डेमन यानी दानव, राक्षस हो। एंड और तुम्हें हमारे दुश्मनों ने हमारी ज़मीन को बर्बाद करने के लिए भेजा है। तो Gulliver ने कहा, Gulliver said, no I am not a demon. नहीं, मैं कोई दानव नहीं हूँ। I have not been sent by your enemies. ना ही मुझे तुम्हारे किसी दुश्मन ने भेजा है। I am a sailor. मैं एक नाविक हूँ। माई कंपेनियंस डाइड. मेरे साथी जो मेरे साथ में थे वो मर चुके हैं। Somehow I managed to save my life. किसी तरह से मैं खुद का जान को बचा पाया हूँ। One of them asked an intelligent question. उनमें से एक ने बहुत ही बुद्धिमानी वाला सवाल Gulliver से पूछा। If you are not a giant, अगर तुम कोई दानव नहीं हो, टेल मी वन थिंग, मुझे एक बात बताओ, why are you so tall, तुम इतने लंबे क्यों हो? Gulliver began to laugh and asked. ये सवाल सुन करके Gulliver हंसने लगा और उसने लिलीपुटियन से पूछा, why you people are so small, तुम लोग इतने छोटे क्यों हो? Both of them began to laugh. ये सुन करके दोनों Gulliver और लिलीपुटियंस दोनों हंसने लगे। Gulliver was very hungry. Gulliver बहुत भूखा था। एंड सो he said, तो उसने कहा, I need some food, मुझे कुछ खाना चाहिए। They brought a plate full of lunch. Lunch यानी दोपहर का खाना, उसे लंच कहते हैं। तो लिलीपुटियंस ने Gulliver के लिए एक बड़े से प्लेट में दोपहर का खाना भर करके वो लोग ले आए। He finished all at once. तो Gulliver इतना भूखा था, एक बार में ही सारा भोजन उसने ख़त्म कर दिया। He still felt hungry, लेकिन फिर भी Gulliver को भूख लग ही रही थी। He demanded more food. Gulliver ने उनसे और खाना मांगा। More than a hundred people brought baskets of meat and loaves of bread. सौ से ज़्यादा लोग अब बास्केट्स में मांस, मीट और बहुत सारे पाव रोटी, ब्रेड्स लेकर के आए Gulliver के लिए। फिर Gulliver ने पेट भरकर, मन भरकर खाना खाया। अब इसके आगे का कहानी बच्चों हम लोग इसके दूसरे पार्ट में हम लोग सुनेंगे, ठीक है? तो अगले पार्ट में हम देखेंगे कि Gulliver है जो है वो अपने घर पहुंच पाया या नहीं, या फिर लिलीपुट्स ने Gulliver के साथ क्या किया। ओके बच्चों।